कोरोना के प्रादुर्भाव के कारण सभी शिक्षण संस्थाएँ बंद हैं। फिर भी आप लोग के अध्ययन अध्यापन की व्यवस्था की गई है। बृहन मुंबई महानगर पालिका ने वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर के माध्यम से आप लोगों की ऑनलाइन क्लासेस चालू रखी हैं। मैं आपकी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की मार्गदर्शिका गीता विजय त्रिपाठी। कक्षा आठवीं, विषय हिंदी, मार्गदर्शिका हैं श्रीमती गीता त्रिपाठी। कविता का शीर्षक है इंसान और कवि हैं रमानाथ अवस्थी। श्री रमानाथ अवस्थी जी का जन्म 1926 में फतेहपुर में हुआ, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। इनकी मृत्यु 2002 में हुई। अवस्थी जी ने आकाशवाणी में प्रोड्यूसर के रूप में कई वर्षों तक काम किया। आप लोकप्रिय मधुर गीतकार थे। आपको उत्तर प्रदेश सरकार ने पुरस्कृत किया है। प्रमुख कृतियाँ। अवस्थी जी की प्रमुख कृतियाँ निम्नलिखित हैं। सुमन सौरभ, आग और पराग, राख और शहनाई, बंद न करना द्वार आदि। चलिए अब हम कविता के बारे में थोड़ी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। प्रस्तुत नवगीत में रमानाथ अवस्थी जी का कहना है कि प्रत्येक इंसान को फूल की तरह अपने अच्छे कर्मों की खुशबू समाज में फैलानी चाहिए। आपने सभी को दीपक की तरह अज्ञान के अंधकार को दूर करने, चंद्रमा की तरह दूसरों के दुख ताप को हरने, बादलों की तरह प्यासों की प्यास बुझाने के लिए प्रेरित किया है। चलिए अब हम कविता का आनंद लेते हैं, उसके बाद मैं आप लोगों को अर्थ समझाऊँगी। इंसान, मैंने तोड़ा फूल किसी ने कहा, मैंने तोड़ा फूल किसी ने कहा, फूल की तरह जियो और मरो सदा इंसान। मैंने तोड़ा फूल किसी ने कहा, फूल की तरह जियो और मरो सदा इंसान।
भूल कर वसुधा का श्रृंगार, सेज पर सोया जब संसार। भूल कर वसुधा का श्रृंगार, सेज पर सोया जब संसार। दीप कुछ कहे बिना ही जला, रात भर तम पी पी कर पला। दीप कुछ कहे बिना ही जला, रात भर तम पी पी कर पला। दीप को देख भर गए नयन, दीप को देख भर गए नयन, उसी क्षण बुझा दिया जब दीप किसी ने कहा, बुझा दिया जब दीप किसी ने कहा, दीप की तरह जलो तम तुम हरो सदा इंसान। दीप की तरह जलो तम तुम हरो सदा इंसान। मैंने तोड़ा फूल किसी ने कहा, फूल की तरह जियो और मरो सदा इंसान। रात से कहने मन की बात, रात से कहने मन की बात, चंद्रमा जागा सारी रात। रात से कहने मन की बात, चंद्रमा जागा सारी रात। भूमि की सूनी डगर निहार, डाला आँसू चुप के दो चार। भूमि की सूनी डगर निहार, डाला आँसू चुप के दो चार। डूबने लगे नखत बेहाल, उसी क्षण डूबने लगे नखत बेहाल, उसी क्षण छिपा गगन में चाँद किसी ने कहा, छिपा गगन में चाँद किसी ने कहा, चाँद की तरह जलन तुम हरो सदा इंसान, चाँद की तरह जलन तुम हरो सदा इंसान। मैंने तोड़ा फूल किसी ने कहा, फूल की तरह जियो और मरो सदा इंसान। सांस सी दुर्बल लहरें, पवन ने लिखा जलद को लेख। सांस सी दुर्बल लहरें, पवन ने लिखा जलद को लेख। पपीहे की प्यारी आवाज़, हिलाने लगी इंद्र का राज। पपीहे की प्यारी आवाज़, हिलाने लगी इंद्र का राज।
धरा का कंठ सींचने हेत उसी क्षण, धरा का कंठ सींचने हेत उसी क्षण, बरसे झुक झुक मेघ किसी ने कहा, बरसे झुक झुक मेघ किसी ने कहा, मेघ की तरह प्यास तुम हरो सदा इंसान, मेघ की तरह प्यास तुम हरो सदा इंसान। मैंने तोड़ा फूल किसी ने कहा, फूल की तरह जियो और मरो सदा इंसान। बच्चों, अभी हमने कविता को सुन लिया, चलिए अब हम उसका अर्थ जानते हैं। मैंने तोड़ा फूल किसी ने कहा, फूल की तरह जियो और मरो सदा इंसान। इन दो पंक्तियों के माध्यम से कवि कहना चाह रहे हैं कि इंसान को भी फूलों की तरह ही जीना चाहिए। फूल अपने रंग और खुशबू से अपने आसपास का वातावरण महका देते हैं। दुखी मन को भी वे अपने रंग रूप से, अपनी सुगंध से प्रसन्न कर देते हैं। जबकि वो जानते हैं कि उनका यह जीवन थोड़े देर का है। शाम ढलते ढलते फूल मुरझा जाएगा, उसकी पंखुड़ियाँ मुरझा जाएँगी, फिर भी फूल अपना कर्तव्य नहीं छोड़ता, वह अपनी सुगंध चारों तरफ़ बिखेरता है। इसी तरह इंसान को भी होना चाहिए। वह कितने भी दुख हम पे आए, फिर भी हमको अपना कर्तव्य निभाते रहना चाहिए और सदा मुस्कुराते रहना चाहिए। अपने व्यवहार की खुशबू हमेशा फैलाते रहना चाहिए। भूल कर वसुधा का श्रृंगार, सेज पर सोया जब संसार, दीप कुछ कहे बिना ही जला, रात भर तम पी पी कर पला। यह कवि कहना चाहते हैं कि इंसान वसुधा यानी धरती का श्रृंगार भूल कर आराम से सोया हुआ है। धरती हमें क्या क्या देती है? हमें नदी, पहाड़, झरने, वृक्ष, फल, फूल सभी यह धरती माता ही देती है। पर इस धरती माता के श्रृंगार को हम भूल जाते हैं और अपने अपने आराम में मगन हो जाते हैं। लेकिन दीपक कितनी भी रात हो, कितना भी गहन अंधेरा हो, दीपक अपना कार्य करते रहता है। एक दीपक जैसे ही जलता है, वह स्वयं को जलाकर अपने आसपास के गहन अंधकार को दूर कर देता है। दीपक के जलते ही अंधकार का नामो निशान मिट जाता है। दीप को देख भर गए नयन, उसी क्षण बुझा दिया जब दीप किसी ने कहा, दीप की तरह जलो तम तुम हरो सदा इंसान। दीप यह अपने आप को जलाकर आसपास के वातावरण को रोशनी से भर देता है, चारों तरफ़ प्रकाश फैला देता है। यह देख कवि के मन में थोड़ा दुख पैदा हो गया, उनकी आँखों में आँसू आ गए कि दीपक कैसे अपने आप को जलाकर लोगों को खुशियाँ पहुँचाने का कार्य कर रहा है। उन्होंने दीपक को बुझा दिया ताकि दीपक थोड़ा सा आराम कर ले, परंतु साथ ही साथ उन्होंने लोगों को भी यह संदेश दिया है कि जिस तरह दीपक जलता है, स्वयं को जलाकर वह दूसरों को खुशियाँ देता है, दूसरों के जीवन में उजाला भरता है, उसी तरह तम यानी अंधकार तुम भी हरो। इंसान के रूप में हमने अगर जीवन पाया है तो हमारा यह कर्तव्य है कि हम दूसरे जो प्राणी हैं, जीव जंतु हैं या इंसान हैं, सबके दुखों को दूर करने का कार्य करें। उनके दुखों को बढ़ाएँ नहीं, बल्कि उनके दुखों को कम करने का कार्य करें। चारों तरफ़ अपने व्यवहार का, अपने जो अच्छे कर्तव्य की रोशनी फैलाने का कार्य करें। रात से कहने मन की बात, चंद्रमा जागा सारी रात, भूमि की सुनी डगर निहार, डाल आँसू चुपके दो चार। कवि यहाँ कहना चाहते हैं कि चंद्रमा अपने मन की बात कहने के लिए रोज रात को आता है। रात से वह अपने मन की खूब ढेर सारी बातें करना चाहता है। चाँद अपनी बातें कहते कहते अपने आँसू भूमि पर, भूमि की सूनी डगर पर गिरा देता है। भूमि की सूनी डगर रात को सुनसान हुई रहती है, सूनी हुई रहती है। लोग अपने अपने घरों में आराम से चैन की नींद सोते हैं। चाँद ऐसे समय में भी गगन में चमकता रहता है और लोगों को शीतलता देने का काम करता है। रात भर लोगों को आराम से चैन से नींद मिल सके, इसलिए चाँद शीतलता प्रदान करता है। जो लोग दिन भर की उमस, गर्मी, तपन में काम करके थक गए हैं, निढाल हो गए हैं, ऐसे लोगों को आराम देने का, शीतलता देने का कार्य चंद्रमा करता रहता है। डूबने लगे नखत बेहाल, उसी क्षण छिपा गगन में चाँद, किसी ने कहा, चाँद की तरह जलन तुम हरो सदा इंसान। कवि कह रहे हैं, जब नखत यानी नक्षत्र डूबने लगे, बेचैन होकर नक्षत्र डूबने लगे हैं, क्योंकि धीरे धीरे उजाला फैलने का कार्य हो रहा है, सूर्योदय होने ही वाला है। ऐसे समय में चाँद भी गगन में छिपने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि सूर्य के उजाले में चाँद की शीतलता कहाँ दिखाई देती है। चाँद का जो शीतलता है, जो ठंडक है, वह सूर्य की रोशनी में, सूर्य की गर्मी में छुप जाता है। ऐसे समय में चाँद भी गगन में छुप रहा है।
कवि कह रहे हैं कि इंसान, तुम चाँद से भी कुछ प्रेरणा लो। चाँद यह डूब जाता है। दिन के उजाला होते ही वह अपने आप को इस उजाले में समेट लेता है, इस उजाले में अपने आप को डुबा देता है। इसी तरह तुम भी चाँद की तरह शीतलता दो, सबके मन की जलन को हरो, सबके दुख के ताप को दूर करने का प्रयास करो। सांस सी दुर्बल लहरें, पवन ने लिखा जलद को लेख, पपीहे की प्यारी आवाज़, हिलाने लगी इंद्र का राज। कवि कह रहे हैं कि जब बरसात नहीं होती तो लहरें भी ऐसे उठती हैं जैसे कमज़ोर सांस आ जा रही हो, ऐसी दुर्बल लहरें, क्योंकि पानी की कमी हो गई है। ऐसे समय में पवन यह तकलीफ़ महसूस कर रहा है भूमि की, और वह जलद को यानी बादलों को लेख लिख रहा है कि तुम जल्दी आ जाओ और इस धरती को अपने जल से नहला दो। ऐसे समय में पपीहा भी वर्षा ऋतु के इंतज़ार में अपनी आवाज़ में गायन कर रहा है और पपीहे की आवाज़ में इतना दर्द है कि इंद्र का राज यानी वर्षा के देवता जो हैं इंद्र, जो वर्षा के देवता माने जाते हैं, उनका राज भी, सिंहासन उनका भी डोलने लगा है। पपीहे की इतनी मधुर करुण आवाज़ में इंद्र भी मजबूर हो जा रहे हैं कि वह जल्दी से जल्द बरसात ले आए। धरा का कंठ सींचने हेतु उसी क्षण बरसे झुक झुक मेघ, किसी ने कहा मेघ की तरह प्यास तुम हरो सदा इंसान। हिलाने, जब पपीहे की आवाज़ इंद्र का राज हिलाने लगी, ऐसे समय में धरा यानी धरती का कंठ सींचने हेतु यानी प्यास बुझाने हेतु, उसका गला पानी से तर करने हेतु मेघ बादल झुक झुक कर बरसने लगे। ऐसे समय में कवि कह रहे हैं कि हे इंसान, जिस तरह मेघ धरती की प्यास बुझा रहे हैं, धरती को शीतलता दे रहे हैं, धरती के दुखों को दूर कर रहे हैं, उसी तरह हे इंसान तुम भी मेघ की तरह बनो ताकि जो लोग हैं उनके दुख दर्द दूर हो। यहाँ जिस तरह मेघ प्यासों की प्यास बुझाते हैं, उसी तरह इंसान आपको भी दूसरे के दुखों को दूर करना है, उनके मन की तपन को दूर करना है। कवि कविता के माध्यम से हमें शिक्षा देने का प्रयास कर रहे हैं कि यह प्रकृति हमें अपने अनगिनत कारनामों से हमेशा शिक्षित करती रहती है। ये हमारी सबसे बड़ी गुरु है। यह अपने वृक्षों, अपने सूर्य, तारों, धरती, पहाड़, नदी सबके माध्यम से शिक्षा देती है कि ये सारी चीज़ें हमें कुछ न कुछ देती रहती हैं। हमें भी उनकी तरह बनना है, हमें इंसानियत को अपनाए रखना है, अपने आसपास के लोगों को, आसपास के प्राणियों के दुख को दूर करना है, किसी के दुख का कारण नहीं बनना है। बच्चों, यहाँ पे कविता का अर्थ खत्म हुआ। चलिए अब हम शब्द वाटिका द्वारा कठिन शब्दों के अर्थ देखते हैं।
फूल, पुष्प, इंसान, मनुष्य, वसुधा, धरती, संसार, दुनिया, दीप, दीपक, बेहाल, बेचैन, रात, रजनी, तम, अंधकार, नयन, आँख, क्षण, पल, मन, हृदय, निहारना, गौर से देखना। चलिए कुछ और शब्द हैं, उनके ऊपर भी नज़र डालते हैं। चंद्रमा, चाँद, भूमि, धरती, डगर, राह, आँसू, अश्रु, नखत, नक्षत्र, गगन, आसमान, जलन, ताप, सांस, श्वास, पवन, हवा, जलद, बादल, लेख, पत्र, धरा, धरती, कंठ, गला, मेघ, बादल। बच्चों, यहाँ पर कविता के कठिन शब्दों के अर्थ भी पूर्ण हुए। इस तासिका में हमने कविता के अर्थ को देखा। इसके बाद वाली तासिका में हम स्वाध्याय के द्वारा स्व अध्ययन के प्रश्नों को हल करने का प्रयास करेंगे।
बच्चों, एक बार वीडियो देखने के बाद कभी-कभी कुछ अंश समझ में नहीं आते, इसीलिए आप वीडियो को बार-बार देखिए। और अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह के वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। धन्यवाद।